दोस्तो प्रोपर्टी खरीदते समय तो सारी दुनिया सावधानी रखती है जितना भी जिससे रखा जाता है परन्तु यदि आप प्रोपर्टी बेच रहे हो किसी को तो भी क्या किसी सावधानी की आफशक्ता है लगता तो ऐसा ही है कि बेचने वाले को क्या सावधानी रखनी उसके तो दो ही मुख्य लक्षे होते हैं कि नमबर एक जो पैसा ते हुआ है मेरी प्रोपर्टी का वो मुझे पूरा पैसा मिल जाए और नमबर टू मुझे वो पूरा पैसा टाइम पे मिल जाए यही दो मुख्य कंसर्ण होते हैं जब हम अपनी प्रोपर्टी किसी को बेचते हैं परंतु इन दो मुख्य बातों के बीच में और भी कहीं छोटी छोटी बाते हैं जहां पे अगर किसमत खराब हुई तो आप फस जाओगे तो देखते हैं कि वो ऐसी कौन सी बाते हैं जिनको आप ध्यान में रखेंगे तो आपकी जो प्रोपर्टी बेचने की ट्रांजेक्शन है वो स्मूथ रहेगी और आप किसी लफड़े पे नहीं पड़ोगे दोस्तों सबसे पहली सावधानी तो आपको ये रखनी है कि यदि आप अपनी प्रोपर्टी का ट्रांजेक्शन कर रहे हैं सोधा कर रहे हैं बात्ची चल रही है तो कभी भी प्रोपर्टी डीलर को या बायर को या किसी भी विक्ती को जब तक की registration date ना आ जाए, जिस दिन registry होनी हो वो लम्हा ना आ जाए तब तक आप अपनी property के original property paper किसी भी व्यक्ति को नहीं देना बहुत सारे property documents से related fraud होते हैं एक property के duplicate document बन जाते हैं इसी परकार आज कल थोड़ा ये चलन में ज्यादा है कि लोग अपने property documents की scanning करके रख लेते हैं, PDF फाइल बनाके रख लेते हैं और जब कोई उन्हें कहता है property document दिखाईए तो वो PDF फाइल मेल कर देते हैं colored, scan, copy किसी को भी देना खतरे से खाली नहीं है आप ऐसा बिल्कुल भी मत करिएगा सावधानी के तोर पे बहुत ही जरूरत पढ़ जाए और property dealer या buyer बोले कि भी मुझे property document चाहिए verification करनी है तो आप खुद उसके पास चले जाएए, उसे अपने पास बुला लीजिए property document original अपनी आखों के आगे दिखा दीजिए अगर buyer ये कहता है कि मुझे bank में loan लेना है और bank property paper की photocopy मांग रा है तो आप black and white photocopy कराईए और हर photocopy को cross मार दीजिए और उसके उपर संभव हो तो हर एक पे लिख भी दीजिए given to जो भी bank का नाम है इस bank को दिए for the home loan purposes of this person ऐसा लिख के उनको पगड़ा दीजिए safety के लिए तो ये पहली सावधानी रखनी है property paper के documents के संदर्ख में next सावधानी जो कानूनी रूप से आपको रखनी चाहिए वो ये रखनी चाहिए कि जिस व्यक्ति को आप अपनी property बेच रहे हैं जो prospective buyer है या अगर एक से ज़्यादा लोग आपकी property को खरीद रहे हैं तो जो आप agreement to sell बनाएंगे property खरीदने बेचने का जो agreement बनेगा उसमें सभी buyers के नाम लिखे होने चाहिए उनका आधार नंबर भी लिखा होना चाहिए और सभी buyers के उस agreement में sign होने चाहिए ऐसा नहींगी property आप दो लोगों को बेच रहे हो किसी एक ने sign कर दिया बात खतम हो गई वो agreement complete नहीं होगा lawful नहीं होगा वो unlawful agreement होगा अगर कोई विवाद उत्पन हो गया तो इसी प्रकार आपको ये भी ध्यान रखना है कि अगर आपने property Mr. A और B को बेचनी है और वो आपको कोई token money दे रहे है या पूरा पैसा दे रहे है प्रोपरिटी का तो आप A और B के bank account से ही पैसे अपने account में लेना ऐसा नहीं कि property तो आप फॉर एक्जमपल राधिशाम और शामलाग को बेच रहे हो और पैसे आपके account में नत्थूलाल दे रहा है ऐसा नहीं करना जो buyer है उनी के account से आपके account में पैसे आने चाहिए तभी वो एक value transaction होगी कल को अगर Mr. C ने आपके account में पैसे दे दिये और Mr. C की नियत में कुछ खरावी आ गई तो वो आपके उपर एक separate मुकदमा code में कर सकता है कि मैंने तो इनको पैसे उधार दिये थे मैंने इनसे कोई property नहीं खरी दी और पैसे मैंने दिये थे और इन्होंने property मुझे बेची ही नी property A और B को बेच दी पैसे मेरे से ले लिए आप क्या गरूरे तो जिसको property बेची है उसी से ही पैसे लेने है उसकी company से भी नहीं लेने कई बार क्या होता है कि Mr. A और B हैं या Mr. A है चलो Mr. A एक company में private limited company में director बने हुए है property Mr. A खरीद रहे है परन्तो जो उन्होंने check काट के दे दिया आपको वो अपनी company का काट के दे दिया company एक separate legal entity होती है और Mr. A एक separate entity है आम तोर पे हम normal बोल चाल की भाशा में बोल देते हैं कि इस company के मालिक है ऐसा नहीं है legally ऐसा नहीं है कम से कम तो जिस अगर आप company को property बेच रहे हो तो ही company का check लेना है वरना company के account से पैसे नहीं लेने तो जिसको property बेच रहे हो उसी से पैसे लेने मेरे भाई किसी और से पैसे मत लेना अपने account में तीसरे point पे चलते हैं मैंने कुछ seller ऐसे देखे हैं कि जिनोंने bank से loan ले रखा होता है और वो उस loan को pay नहीं कर पाते loan NPA हो जाता है परन्तु उनकी नियत खराब नहीं होती वो चाहते हैं कि वही हम अपनी property बेच के bank का loan चुकता करके कर्ज मुक्त हो जाएं सर पे कर्जा नहीं मानता लेकिन bank जो उस property के perspective बायर लाता है वो बहुत ही कम value के लाता है तो वो seller किसी भी तरह से एक buyer अपने circle में ढूण लेते हैं property dealer के mathem से या कैसे भी जो उस property को खरीदने को तयार हो जाता है चलो साब अच्छी बात है आपको कम से कम एक buyer तो मिल गया जो एक reasonable rate पे आपकी property को खरीदना चाहता है आपने उस buyer को ये बताना है कि इस property पे bank से loan चल रहा है आपने बता भी दिया फिर आप उस buyer को आपको bank में ले जाना है bank में ले जाके bank manager से मिलवाना है उस buyer से offer दिलवानी है bank को कि मैं ये property इतने रुपे में खरीदना चाहता हूं और फिर bank के अधिकारियों के साथ मिलके जो भी necessary legal formalities है उसके बाद ही आप उस property को खरीदने का सोदा उस buyer के साथ करिएगा अगर आपने ऐसा नहीं किया और agreement बना लिया और बाद में आपका और buyer का किसी भी बात पे जगड़ा हुया तो वो buyer आपके खिलाफ cheating का मुकदमा दायर कर सकता है section 420 Indian Penal Code में जिसमें 7 साल तक की जेल का प्रावदान है जमानत भी मुश्कील से मिलती है जुर्माना भी लगता है क्योंकि शुरू में आपने उसे चाहे सब कुछ बता रखा हो जब जगड़ा हो जाएगा तो वो कोर्ट में पुलिस को यही बोलेगा देखो साब मेरे साथ agreement बना लिया मुझे bank loan के बारे में बताया ही नी और इसकी property bank में गिरवी पड़ी थी और मुझे बेचने की कोशिश कर रहा था और इतने रुपे मेरे से ले लिये तो चीजों को disclose करना है bank के पास ले जाना है proper agreement बनाना है bank के साथ कोई tripartite agreement अगर bank बनाता है कि तीनों लोगों का अपस में मिलके या जो भी necessary उस समय आपके advocates या जो bank के advocates कांसल करते हैं उस तरह से transparently इस परकार की property को बेचना है सीधा सीधा verbally मुझवानी बता दिया उसने समझ लिया ऐसा नहीं करना आप चक्कर में पढ़ जाओगे next point पे discuss करते हैं next मेरा suggestion ये है कि जब भी आप payment ले बायर से तो आप कम से कम check लेना avoid करिए check लेने में कई खतरे हैं और सबसे बड़ा खतरा है check bounce होने का वो bounce चे किसी भी वज़े से हो है ऐसे कुछ court cases में खुद handle कर रहा हूं court के अंदर जहां मैंने देखा है कि registry वाले दिन बायर चेक लेके आया वो check registry में एंटर हो गई कि check number so and so इस bank का दिया गया है registry हो गई seller check लेके घर गया bank में डाला अगले दिन check bounce हो गया check bounce हो गया तो उसको अंदर लिखा हुआ है कि अगर payment नहीं मिली तो ये registry cancel हो सकती है हो तो पता नहीं क्या गया सकता है लेकिन पिछले तीन साल से registry cancel हुई नहीं है और court में तारीख पर तारीख पढ़ रही है और वो एक जहमेले में पढ़ गया है क्योंकि अगर मैं sale word कि legal परिभाशा पर जाओं तो sale का मतलब जरूरी नहीं कि पैसे दे दिये हूँ पैसे देने का promise करना भी sale होता है तो वो sale deed cancel नहीं हो पा रही है अभी तक भी वो जो अब seller है बेचारे वो उसके उपर recovery का case अलग से डालेंगे पहला case हारने का खतरा बन चुका हुए code sale deed असानी से cancel नहीं कर रही है बाकि facts to facts case to case depend कर दिये चीज़े ऐसे लफड़े में पढ़ना ही क्यों है तो आप जो बायर है सीधा उसको ये बोलिए कि भाई साब जिस दिन रेजिस्ट्री होएगी सब रेजिस्ट्रार ओफिस में अगर आपको मेरे पर यकीन नहीं है आप advance में पैसे नहीं देना चाहते पूरे रेजिस्ट्री वाले दिन देना चाहते हैं तो उसी दिन हाथों हाथ में property paper लेके होगा जब सब रेजिस्ट्रार ओफिस में होँगे उसी समय आप online अपने bank account से मेरे bank account में transfer कर दीजिएगा या आप demand draft बना लो demand draft बनाने में लोग इतने apprehensive होते हैं कि इस पे duty बनाने का खर्चा आएगा बहुत भारी मुसीवत में पढ़ने से बेतर है वो खर्चा आप पे कर दो या आदा आदा जो भी प्रोपरिटी आप किसी से कई बार मैंने देखा है कि आपस में जब agreement बन जाता है तो जो खरीदार होता है वो seller को ये कहता है कि भाज साब देखो मैंने इतना token money तो आपको देई दिया है 2,00,000 रुपे तो देई दिये हैं मेरा काम हेंपर हो रहा है या मुझे किराय देना पड़ रहा है दूसरी जगे मैं इस घर में shift कर लेता हूं या इस दुकान में मैं अपना कुछ समान रख लेता हूं प्लीज आदमी सोचता है कि चलो यार agreement भी बन गया या आप मुझे 10,000,000 रुपे मैंना एक्स्ट्रा बे कर देना किराय के कहीं बार ये भी बात हो जाती है कोई भी अवस्था हो चाहे आप पैसे लो किराय के या मतलो मेरा सुझाव ये है ऐसी गलती कभी करना नहीं आप बिल्कुल भी अपनी प्रोपरिटी की चावी पोजेशन प्रोस्पेक्टिव बायर को नहीं देना जब तक रजिस्ट्री ना हो जाए इसमें बहुत सारे कानूनी खत्रे हैं उन खत्रों की विवेचना मैं इस वीडियो में करने लगूँगा तो दो घंटे का वीडियो हो जाएगा कम शब्दों में जो बात कह रहा हूँ बस आप उसको समझनी जीए पोजेशन जब तक रजिस्ट्री ना हो जाए रजिस्ट्री उससे पहले नहीं देना रजिस्ट्री वाले दिन ही देना है उससे पहले किसी भी कीमत पे प्रोस्पेक्टिव बायर को चादी अपने घर की नहीं देनी, दुकान की नहीं देनी, उसका समान अंदर नहीं आने देना, खुद वहां से बाहर नहीं निकलना, भले ही ताला पड़ा रहे है नेक्स पॉइंट ये है कि अगर आपने प्रोपरिटी अपनी इस समय वर्तमाद में किराय पे दे रखी है, कोई लीज एग्रीमेंट बना रखा है, रेंट एग्रीमेंट, लीवेड लाइसेंस, वर्ट इन वर्टेवर फॉर्म, और वहां पे कोई किरायदार है जो उस बता भी दीजिए सामने वाले बायर को, और उसमें लिखवा दीजिए कि इनको ये बता दिया गया है, कि वर्तमाद में ये प्रोपरिटी इस व्यक्ति के पास किराय पे चड़ी हुई है, और इसका जो लीज एग्रीमेंट है या जो भी एग्रीमेंट है, उसकी कोपी भी प्रोवाइड करा दी गई है, ऐसा डिस्क्लोज कर दीजिए आप, क्योंकि कई बार क्या होता है, जो किरायदार होते हैं, वो खुद इस फिराक में होते हैं कि हम इस प्रोपरिटी को सस्ते में खरीद लें, और जब मकान मालिक उनको किरायदार को प्रोपरिटी नहीं करेंगे नहीं, इंटरफियर करेंगे कि इस समय क्यों आ गए, उस समय क्यों आ गए, नानुकूर करेंगे, या कुछ कमियां बताएंगे, या जानबूज के जो गराहक आप लेके आए उप प्रोपरिटी बीचने के लिए उसे कम प्राइस बोल देंगे कि यहां तो इतना ही मतलब खराब करेंगे वह आपके बायर को, और अगर वो ऐसा ना भी करें, तो कुछ अवस्थाओं में किराइदार की मन्शा खराब ही होती है, उनकी नियत खराब होती है कहीं बार, सभी किराइदार एक जैसे नहीं होते, मैं भी कभी किराई पे रहता था, तो कुछ लोग तो जब बायर ने आपको एक करोड़ रुपया दिया है प्रोपर्टी खरीदने के लिए और वो परिशानी में पढ़ रहा है तो अगर वो कोर्ट में जाएगा तो वो खाली किराएदार के अगेस्ट नहीं जाएगा भाई साथ वो आपको भी लपेटेगा साथ में और आप ना चाहते हुए भी आपने अपना काम पूरा कर दिया रेजिस्ट्री करा दी पेपर भी दे दिये और उसको बता भी दिया था कि राएदार है वर्बली लेकिन उसके बाद भी आप फस जाओगे कोट कचैरी के चक्कर में तो इन चीजों को साफ साफ लिख देना एग्रिम परंतु उसमें थोड़ा सा लालच आ जाता आदमी के मन में कि चलो यार दो महीने का किराया आ रहा है मैं क्यों वेस्ट करूँ लेकिन इसको डिस्कलोज करिया प्रोपरली एग्रिमेंट उसेल के अंदर एक और साफधानी जो आपको रखनी चाहिए वो ये रखनी चाहिए कि जिस दिन आप सब रिजिस्टर और ओफिस जाएं अपनी प्रोपरिटी की रिजिस्टरी करवाने तो नेचरली आप अपने सारे जो ओरिजिनल प्रोपरिटी डोक्यूमेंट है वो लेके ही वहां हैं बायर के भी और सेलर के भी कि आप ऐसे ही हैंड़ोवर मत कीजिए उसका एक पेपर पे भाले ही 10 रुपे का स्टेम पेपर ले लिजिए उस पे एक list of document आप टाइप करवा लिजिए उसमें पूरी chain टाइपिस्ट से टाइप करवा लिजिए कि इस प्रोपरिटी के कौन- कि आज इतनी तारीकों यह यह प्रोपर्टी का सोधा हुआ है और यह यह फॉलोइंग पेपर्स इस प्रोपर्टी के ओरिजिनल में हम इनको हैंड ओवर कर रहे हैं नमबर वन नमबर टू त्री फोर फाइव सिक जितने फीर आप उसको दे लिए ऊरिजिनल और प्रोपर्टी का डिस्क्रिप्शन कोई लेटर है तो उसका कोई नंबर है डॉक्युमेंन नंबर है रिजिस्क्रेशन नंबर है कोहीं सेल्ड डीर नंबर है वह सब उसमें मैंशिं कर दीजिए और फिर उस पेपर पे जितने भी बायर्ज हैं सब के साइन करवाईए ऐसा नहीं किसी एक बायर के साइन करा लिए उस पे सब बायर्ज के साइन करवाईए कि उन्ने ये property paper प्राप्त हो गए है ऐसा करने से भविशे में कोई विवाद उत्पन होगा तो तो बायर आपके उपर जूठा युजाम नहीं लगा सकता कि भाई साब आपने ये वाला प्रोपर्टी वेपर मुझे दिया ही नहीं था यार ये तो आपके पास रहे गया है यू विल बी उने सेफर साइब नेट्स साफधानी पे आते हैं जो पेमेंट से रिलेटिड है आपको जब बायर पैसा पे करें तो आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आपकी प्रोपर्टी जो आप बेच रहे हैं वो दो लोगों के नाम पे आपके और आपकी वाइफ के नाम पे 50% 50% का शेर है उस प्रोपर्टी में तो आप बायर से जो पैसे ले वो पूरे के पूरे भाई साब अपने अकाउंट में नहीं लेना 50% पैसे क्योंकि प्रोपरिटी में 50% शेर वाइफ का था तो 50% पैसे वाइफ के अकाउंट में जाने चाहिए और 50% पैसे प्रोपरिटी सोदे के आपके अकाउंट में आने चाहिए तीन लोग है अगर प्रोपरिटी के मालिक और जिस भी अनुपात में वो मालिक है जो कि previous registry में लिखा होगा कि उनका उस property में हिस्सा कितना अनुपात में है, नहीं लिखा होगा तो बराबर माना जाएगा, सब के पास पैसे आने चाहिए, क्योंकि अच्छे अच्छे घरों में, भाईयों में, पती में, बाप में, बेटे में, मा में, मैंने जगड़े होते द होगे, चाहिए, वो कितना ही करीबी क्यों ना हो, वो आपको कोट में ले जाएगा, और बोलेगा, ये प्रोपर्टी में मैं भी जॉइंट ओनर था, ये प्रोपर्टी बेची गई, और इस प्रोपर्टी को बेचने से जो अनुपातिक प्रोपोर्शनेट शेर मेरा बनता वो मुझे नहीं मिला, अब बताओ क्या ज़र होगे, एक और साफधानी है, एग्रिमेंट टू सिल में जब हम क्लोजेज लिखते हैं, टर्म्स एंड कंडिशन लिखते हैं, तो आम तोर पे कुछ बायर ये शर्त लिखवाते हैं उसके इंदर, कि यह सोधा प्रोपर्टी ख पाया है, तो यह डिल केंसल मानी जाएगी, टोकन मनी तो वो दे देते हैं, परंत उसमें ऐसी कंडिशन लिख देते हैं, और फिर बैंक में लोन अपलाई करते हैं, एग्रिमेंट तू सेल के साथ, और प्रोपरिटी पेपर की फोटो कोपी के साथ, जिस भी बैंक से उन्हे लोन लेना होता है, अब इसमें क्या है, आपको इसमें हलका सा संशोधन करना है, टर्म्स कंडिशन में ये जो पर्टिकुलर कंडिशन है, इसमें हलका सा संशोधन क्या करना मैं बताता हूँ, जब वो व्यक्ती बायर बैंक में लोन अपलाई करेगा, तो आम तोर पे, नजर में ठीक नहीं है। उसमें कुछ झाध पैर प्रॉपर्टी ठीक नहीं थो थीक है। आप तो ठीक हो। तुक हैं। आपको बायर तो ठीक है। आपको तुम्हेश्फ में लोन तेमास, प्रॉपर्टी में धो धूंगा। और दूसरी अवस्था कि यह हो सकती किonos Sono प्रोपरिटी तो ठीक है आपकी बढ़िया क्लीन प्रोपरिटी है, प्रोपरिटी से हमें कोई इशू नहीं है, परन्तु वो जो बायर है जिसको आप बेच रहे हो घर, उसका सिविल खराब है, उसने डिवॉल्ट करके बैंकों के पास्ट में, उसके क्रेडिट कार्ड में आ क्योंकि उसमें लिख दिया आपने कि बैंक लोन रिजेक्ट कर देगा ते डिल कैंसल मानी जाएगी, तीन-चार महीने आप इंतजार करते रहे कि बैंक लोन सेंक्शन करेगा, इतने में और गराक भी नहीं ढूंडे, जो आ रहे थे वो भी जाते रहे, खाम-खा मार्केट म प्राइस भी फैल गया कि इतने में सोधा हुआ था और डिल भी नहीं उपाई, और आपको जो पैसे की ज़रूरत थी वो भी नहीं पाई प्रोपर्टी बेच के जो भी आपको पेमेंट चाहिए थी, तो आपको उसमें इतना अमेंडमेंट करवाने लिखते हुए कि जब य आप उसको समझा देना, ये बात बोलां कि भाई साब अगर मेरी प्रोपर्टी की वज़े से आपका लोन कैंसल होता है, तो ये एगरिमेंट कैंसल माना जाएगा, लेकिन अगर आपकी इंकम एलिजिबिलिटी नहीं बन रही है, आपका सिबिल इशू है, आप प्रीवियस और बैंक आपको लोन नहीं देना चाहता है, तो ये एगरिमेंट कैंसल नहीं माना जाएगा, ऐसा आप उनको लिखवा देना, और अगर आपको डाउट है कि बैंक आपको लोन देगा या नहीं देगा, तो पहले आप एक काम कर लीजिए, बैंक से सॉफ्ट अप्रूवल ले लीजिए, इसे बोलते हैं सॉफ्ट अप्रूवल या इसे प्री सेंक्शन भी बोलते हैं, प्री सेंक्शन या सॉफ्ट अप्रूवल का मतलब होता है, कि बिना प्रोपरिटी की वेरिफिकेशन किये, बैंक सिर्फ उस व्यक्ति के इंकम डॉक्यूमेंट्स के अधार पे ये चेक करके बताता है कि हम आपको loan देंगे या ने देंगे और देंगे तो कितना देंगे that is called soft approval और pre-sanction फिर आप उसे property document मत दीजिए आप उसे बोलिए पहले आप bank से pre-sanction करा के लिए यह जब bank आपका pre-sanction कर देगा उसमें वो लिख देगा कि property document दे दीजिए फिर आप property document दे देना और property document के कारण अगर bank loan reject कर रहा है तो बोलो मैं जिम्मेदार हूँ otherwise मैं जिम्मेदार नहीं हूँ next साबधानी आपको ये रखनी है कि जब आप property अपनी किसी को बेच दो तो उसके बाद वो जो नई registry हुई है उसकी copy भी आपको मांगनी है बायर से या उस वकीर से जिसने registry करवाई है वो अपने record में रखनी है और उस registry की एक photocopy करके एक application लिखके municipality में नगर निगम में जो भी concerned authority है जहां mutation होता है वहाँ जाना है और उनको inform कर देना है कि मैंने इतनी तारिक को ये property इस वक्ति को बेचती है इसकी registry की copy में submit कर रहा हूं और आज के बाद इस property से related किसी भी तरह का house tax या कोई भी अन्ने tax कर इत्यादी के लिए सामने वाले वक्ति जिम्मेदार है इसलिए कह रहा हूं मैंने कुछ cases में ऐसा देखा है buyer property तो खरीद लेते हैं लेकिन वो उसके बाद house tax वगेरा का bill पे नहीं करते हैं अगर निगम के record में पुराने seller का यानि आपका ही नाम चलता रहेगा और आपके नाम पे सारे बिल और आउट्सेंडिंग आते रहेंगे कहीं बार तो लीगल नोटिस भी आ जाते हैं उस नाम से तो आपने प्रोपरिटी बेची दिये तो उस प्रोपरिटी से संबंदित ज मेरा कोई लेना देना नहीं यह रजिस्ट्री की कॉपी है I am not liable for any future taxes कुछ और भी अन्य छोटी मोटी साफधानिया है जैसे कि income tax point of view से बायर को TDS काटना चाहिए उसकी liability है उसे नहीं पता तो आप उसे बता दीजिए आपने कोई प्रोपरिटी बेची है तो उस पे जो भ प्रोपरिटी की as a general rule कोई भी unlawful काम आपको नहीं करना चाहिए cash में transaction नहीं करनी चाहिए पर इस point पे मैं ज्यादा नहीं बोलना चाहता सिरफ इतना ही कहना चाहता हूं कि किसी भी गैर कानूनी गतीविदी से बचिए उसमें फसने के chance होते हैं कभी न कभी आदमी फस सकता है एक case में मैंने देखा है कि seller 40 लाख रुपे नकद ले रहा था और जो बायर है उसमें उसकी वीडियो बना ली थी और बाद में बड़ी दिक्कत हुई उस वेक्ती को अवाइड करिए कोई भी गैर कानूनी काम करने से इसी परकार एक अन्य सावधानी आपको ये रखनी चाहिए कि जब आप प्रोपर्टी बेच रहे हैं बायर को एक बायर है या एक से ज़्यादा बायर्स हैं तो कोशिश करिए कि रजिस्ट्री वाले दिन बायर ही आए और एग्रिमेंट टू सेल पे सबके साइन हो ये मैं पहले ही बता चुका हूँ लेकिन अगर कोई बायर क आपको भरपूर कोशिश करनी चाहिए और इंसिस्ट करना चाहिए कि वो बायर खुद ही रजिस्ट्री वाले दिन आए क्योंकि जीपिये में प्रोपर्टी खरीदने या अगर आप प्रोपर्टी किसी को बेच रहे हो तो उसमें कई तरह के लफड़े और कई तरह के कोविड के कारण उसका अंतिम संस्कार हो चुका है और अगले दिन जीपिये में प्रोपर्टी खरीदी जा रही है पूरी ट्रांजेक्शन इंवैलिड हो जाएगी कुछ भी हो सकता है ना होने को कुछ ना हो तो जीपिये में क्या प्रोबलम हो सकती है उस पे मैंने एक आप धानिया रखनी चाहिए प्रोपर्टी खरीदते समय वो जो मेरे वीडियो बनाया है उसका लिंक भी में इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं